Hello everyone, welcome to my channel Anita Commerce Guide. आज हम इस वीडियो में Debit Note और Credit Note किसे कहते हैं और कौन इसे इश्यू करता है और कब इश्यू करता है वो सारा देखेंगे। क्योंकि अभी तक जो मैंने अभी आपको वीडियोस कवर की हैं वो हमने परचेस बुक बनानी सीखी है, सेल्स बुक बनानी सीखी है, जिसमें on the basis of GST भी हमने प्रैक्टिकल प्रॉब्लम सॉल्व कर ली है। और अब बारी है परचेस रिटर्न और सेल्स रिटर्न की। पर ये दोनों बुक्स बनाने के पहले हमें ये ज़रूर पता होना चाहिए कि Debit Note क्या होता है और Credit Note क्या होता है, क्योंकि ये दोनों ही डॉक्यूमेंट्स और दोनों ही ऐसी सोर्स हैं जिसके बेसिस के ऊपर हम परचेस रिटर्न की एंट्री करते हैं और सेल्स रिटर्न की एंट्री करते हैं। अब जब बायर जो है परचेस करता है गुड्स और परचेस करने के बाद उसे पता चलता है कि वो ओवरचार्ज हुआ है, उसे जो वैल्यू है वो ओवरचार्ज हो गई है, या उसे गुड्स पसंद नहीं आई हैं, या कुछ गुड्स डिफेक्टिव हैं, डैमेज हैं, in that case he is going to issue debit note to the supplier. Debit note से ही हम परचेस रिटर्न जो है वो, अ, रिकॉर्ड करते हैं। और अगर आपको, अम, जो सप्लायर है अगर उसको Debit Note मिल जाता है कस्टमर से, तो वो उसका एक्नॉलेज करके Credit Note इशू करता है और उसे पता चल जाता है कि जो भी गुड्स हैं जो वापस की गई हैं, जो रिटर्न हुई हैं गुड्स, उसको रिकॉर्ड करना है हमने, और आप जो purchaser है उसकी जो परचेस है वो कम हो गई है, और जब परचेस कम हो गई है तो naturally liability will also be decrease. तो ये जो GST एक्ट है 34, ये कहता है कि सप्लायर जो है वो debit note and credit note both can he issue, वो दोनों ही इश्यू कर सकता है। Debit Note वो तब इश्यू करेगा कस्टमर को अगर उसे ये पता चलता है कि उसने कस्टमर को अंडर चार्ज किया है या उसने ज़्यादा क्वांटिटी की गुड्स सप्लाई कर दी है जो कि invoice में मेंशन नहीं है, तो उस क्वांटिटी की गुड्स जो कि ज़्यादा, अ, सप्लाई हो गई हैं उसके लिए जो है ये जो, अम, Debit Note इशू किया जाता है। अब सप्लायर को जब परचे, अ, गुड्स रिटर्न होकर आती हैं सेल बायर से, तो इन that case जब गुड्स रिटर्न की जाती हैं या गुड्स डिफेक्टिव हैं या गुड्स डैमेज्ड हैं या हमने कस्टमर, सप्लायर ने कस्टमर को ओवरचार्ज कर दिया है, in that case also supplier जो है वो Credit Note इशू करेगा कस्टमर को। तो इस प्रकार से debit note and credit note both can be issue by supplier, but buyer कभी भी हमेशा Debit Note ही भेजेगा, credit note buyer will never send to the supplier. तो अब अकॉर्डिंग टू सेक्शन 34 ऑफ GST एक्ट कहता है कि आपने इस जो भी आपने Debit Note दिया या Credit Note दिया है इसको नोटिस में लाना है GST रिटर्न में।
और आपने जो GST रिटर्न में नोटिस में लाना है तो उसके लिए सिक्स बी के under G S, G S T R one में आपने Debit और Credit Note की जो दी होगी आपको ऑप्शन ऑनलाइन, उस ऑप्शन में जाकर आपने जो ओरिजिनल invoice, अ, बिल था वो भी, और जो आपने चेंज किया है अमेंडेड invoice बिल है उसका भी आपने नंबर भरना है, ताकि आपको जो इसके, अ, ऑनलाइन में जो है वो ये नोटिस में ला दिया जाए, Debit Note चाहे Credit Note है। और इसकी जो, अ, नोटिस में लाने या ऑनलाइन जो भरने की डेट है वो अगर समझ लीजिए आपकी अप्रैल में ही हुई है तो आपने उस मंथ में या आने वाले मंथ में ज़रूर आपने ये रिटर्न में नोटिस में ले आना है। अदरवाइज़ आपने हर हालत में स-, आ, रेलेवेंट ईयर के सितंबर में और when you are furnishing your annual return, उस केस में जो भी अर्लियर डेट है उस अर्लियर डेट में ज़रूर बर ज़रूर रिटर्न में इसका नोटिस लेकर आना है, अपलोड करनी है आपने Debit Note या Credit Note. तो ये सारा था आपका Debit Note और Credit Note. दोनों में ये फ़र्क है कि Debit Note से हमें जो बायर है वो, अ, सप्लायर को इशू करता है, सप्लायर को भेजता है और सप्लायर उसे एक्नॉलेज करता है Credit Note से। और जो Debit Note है वो परचेस रिटर्न के लिए हमारा एक सोर्स है, डॉक्यूमेंट है, जबकि जो Credit Note है वो हमारा सेल्स रिटर्न के लिए एक बेस बन जाता है। तो ये सारा था आपका debit note and credit note. अब ए फॉर एग्जांपल आपने वन लाख की गुड्स जो है वो परचेस की है, तो नेचुरली परचेस करते वक्त आपने TAx भी दिया होगा और वो परचेस इनपुट TAx होगा। अब अगर आपने रिटर्न कर दी है तो वो GST TAx जितने भी परसेंटेज से आपने गुड्स रिटर्न की है उस परसेंटेज से आपकी जो, आ, TAx लाइबिलिटी है वो कम हो जाएगी और जबकि सप्लायर की लाइबिलिटी जो है वो बढ़ जाएगी। तो इस प्रकार से ये सारा है debit note and credit note के बारे में। होप आपको ज़रूर समझ में आएगा debit note and credit note. और जब हम परचेस रिटर्न और सेल्स रिटर्न की एक प्रैक्टिकल प्रॉब्लम करेंगे तो ये Debit Note और Credit Note वहाँ भी फिर से रिवाइज होंगे और आपको वहाँ पर प्रैक्टिकली इसको किस तरीके से हम रिकॉर्ड करते हैं, क्या जर्नल एंट्रीज होती हैं। जैसे अगर परचेसेस में आपने इनपुट को क्या किया था, इनपुट सी जी एस टी, अगर, अ, इंटरेस्ट रेट है तो इनपुट आई जी एस टी को Debit किया था। जब हम परचेस रिटर्न करते हैं तो रिवर्स एंट्री हो जाती है, तब उस केस में हम जो सी जी एस टी, एस जी एस टी या आई जी एस टी है, depending upon the interest rate और इंटरेस्ट रेट, हम उसको क्रेडिट करते हैं। ऐसे ही सेल्स रिटर्न में है। सेल्स रिटर्न में हमने आउटपुट को क्या किया था, क्रेडिट किया था। Always the entry will be sales, uh, customer account debit to sales to output, uh, चाहे वो आई जी एस टी है या सी जी एस टी है या एस जी एस टी है, उसे क्रेडिट करते हैं। लेकिन सेल्स रिटर्न के वक्त हम इसी आउटपुट आई जी एस टी या C G S T, S G S T depending upon the interest rate और interest rate transaction we are going to debit it. तो ये जो एंट्री जो हमने की होती है परचेस के वक्त या सेल्स के वक्त, वो परचेस रिटर्न और सेल्स रिटर्न में रिवर्स हो जाती है।
तो Debit Note से हम परचेस रिटर्न की एंट्री करेंगे, Credit Note से हम सेल्स रिटर्न की एंट्री करेंगे। तो यही है difference between debit note and credit note. Debit note will be issued by the buyer to the seller, और सेलर जो सप्लायर है वो Debit Note और Credit Note दोनों ही इशू कर सकता है, और इसका जो Credit है वो भी अवेल बाद में और जब रिटर्न भर के किया जा सकता है। तो होप आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी और आपको ज़रूर पता लगा होगा कि Debit Note और Credit Note क्या होता है और ये कब कब इशू किया जाता है, क्यों इशू किया जाता है और इसे कौन इशू करता है और किस प्रकार से हम GST R one में under section six B, under section nine B के अंदर हम इसकी एंट्री करते हैं और GST R to में रेसिपेंट जो है वो six C, under section six C of GST act उसमें इसको रिकॉर्ड करता है। तो होप आपको ज़रूर समझ में आया होगा। और इसके अलावा जो आपका जो 53 सेक्शन है उसके अंडर आपने ज़रूर ब ज़रूर अपना जो डिटेल है, जो फॉर्मेट है Debit Note का, वो भी ज़रूर समझ लेना है, क्योंकि हम जब अपलोड करते हैं तो invoice नंबर और क्या एड्रेस है सप्लायर का, क्या उसका GSTN number है, वो सारा भी ज़रूर लिखना होता है। तो फॉर्मेट भी ज़रूर देख लीजिए आप debit note and credit note का। तो इस फॉर्मेट के अनुसार ही आपको सारा डिटेल समझना है। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो यूज़फुल लगी है और आपको Debit Note और Credit Note समझ में आया है तो आप मेरे इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और ज़रूर ब ज़रूर मेरे जो चैनल है इसको ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.